आज मैं आपको एक horror short film asymmetry explain करने वाला हूँ यह अल्टर की एक story है इस short film की link मैं description में डाल दूँगा यार आपको देखने हैं तो आप देख सकते हो मैं जो वीडियोस डालता हूँ जो movies की होती है यह एक एक दिन के बाद आने वाली है तो बीच बीच में यह short films की stories में डालता रहूँगा मुझे बहुत सारी request आई है questions और answers के लिए तो आप अपने questions comment में लिख सकते हो वैसे भी मैं community post करने ही वाला हूँ तो वहाँ भी आप बता सकते हो जल से जल हम वीडियो लाएंगे तो आप वीडियो पर focus करते है यह जो हमारी फिल्म है Air Cemetery एक serial killer के बारे में है मुवी स्टार्ट होती है और में एक quote आता है इसमें लिखा होता है कि मुझे beauty बहुत पसं है मुझे सब कुछ perfect पसं आता है यह बहुत ही गलत है क्योंकि आप कभी भी satisfied नहीं हो सकते मुवी स्टार्ट होती है और एक लड़का और लड़की हमें street से जाते हुए दिखते है यह लंडन की एक colony है यह दोनों आज Bible sale कर रहे होते है अपना message और religion सब को समझाना चाते है इसी वज़े से यह door to door जा रहे है और सब को ए Bible sale करते है रड़की आज frustrated है इनकी बात इनका message आज किसे ने भी नहीं सुना है इसका friend ही से कहता है कि और एक घर हम try करते है शायद यहाँ कुछ सुनने वाला हो इसकी इच्छा नहीं होती पर फिर भी यह मान जाती है यह door खटकडाते है और वहाँ से एक well dress आदमी बाहर आता है यह बहुत ही well married होता है यह दोनों जब कहते है कि उसे disturb करने के लिए sorry है पर यह कहते है कि कोई भी problem नहीं है इसे बहुत ही अच्छी तरीके से पेश आता है यह फिर इसे कहते है कि क्या आप what पर believe करते हो यह कहते है कि please अंदर आजाओ यानि कि believe करता है और एक smile देता है अंदर आने से पहले इन्हें अपने shoes बाहर निकलने के लिए कहता है इस लड़की से बहुत अच्छी खुश्बूई से आती है यह पुछता है कि बहुत ही अच्छा वर्फिम है यह कौन सा है कहती कि मेरा husband ने मुझे दिया था इसका नाम बताती है इस homeowner को लगता है कि चो लड़का इस लड़की के साथ है यही उसका husbandों का पर ऐसा नहीं होता यह अंदर जाते है और सब बैठते है इन्वे जड़ा awkwardness होता है यह awkwardness दूर कराने के लिए एक दूसरे को introduce करा देते है यहाँ पर लड़की कहती है कि आज लोगों को सुनने के लिए कुछ time ही नहीं होता homeowner कहता है कि लंडन की life ही ऐसी है सब लोग busy होते है यह लड़की कहती है कि आज तुम हमारी सुन रहे हो यह हमारी लिए lucky है homeowner creepy हुई आवाज में कहता है कि यह तो है यहाँ पर बहुत ही awkwardness हमें इस situation में दिखती है इस awkwardness को दूर कराने के लिए homeowner कहता है कि तुम आए हो मुझे तुम्हें चाय ओफर करने चाहिए थी मैरे manners कहा है वो फिर उट जाता है और चाय रेडी करता है इस चाय में वो drugs मिला देता है जिससे यह दोनों बेहोश हो जाए चाय पीते पीते Bible वो और discuss करने लग जाते है इस homeowner का favorite part वो होता है जिसमें God Devil के बारे में बात करता है homeowner चाय नहीं पी रहा होता तो यह दोनों पूछते है कि तुम क्यों नहीं पी रहे यह कहता है कि चाय जब मैं पीता हूँ तुम मुझे ज़रा अलग महसूस होता है ज्यादा चाय मेरे सहत के लिए सही नहीं है यह लड़की भी रिलेट करती है और कहती है कि मेरे साथ बेसा ही होता है यह शुगर की वज़े से होता है यह कहकर और एक शुगर का क्यूब वो ले रही होती है पर यह homeowner उसे रोक लेता है जो कहता है कि मैं तुम्हें यह नहीं लेने दूगा यहाँ पर situation बहुत ही creepy है यह awkward silence है पर फिर भी है चाई पीते है इसके बाद यह दोनों बेहोशो कर वही गिर जाते है और हमें दिखाये जाता है कि homeowner एक serial killer है इन दोनों को अपनी लैब में लेकर जाता है वहाँ पर इन दोनों को मार कर इनकी skin निकाल कर इनके अंदर सब भूसा विगरा भर कर उन्हें और stuff कर देता है इन दोनों के skin कभी खराब ना हो इसलिए इस पर work करता है इन दोनों के सही से पुतले और बना देता है और एक room में जाकर रखाता है जब हम इस room को देखते हैं तो यहां बहुत सारे लोग है बहुत सारे लोगों के साथ यही हुआ है अगले कुछ scene से में हमें दिखता है कि जो भी लोग यहां इसके घर पर आते है और इसे कुछ sale करना चाते है इन सब लोग को मार डालता है थोड़ी दिनों बात एक आदमी इसके डोर पर आता है उसे कहता है क्या तुम इस लड़की को जानते हो homeowner कहता है कि हाँ थोड़ी दिनों पहले यह आई थी यह कहता है कि मुझे सही से याद नहीं आ रहा क्यों ना तुम अंदर आ जाओ हस्बन को अंदर बुलाता है और कहता है कि मैं तुम्हारे लिए टी बनाता हो मुझे तब तक सब कुछ याद आ जाएगा हस्बन कहता है कि मुझे जादा वक्त नहीं है जल्दी से मुझे बता दो कि तुम्हें क्या पता है और इसके बाद मैं यहाँ से चला जाओंगा होम ओनर टी के लिए इंसिस्ट करता है हस्बन को घर में उसकी वाइफ का स्मेल भी आता है यह इसके बारे में पूछता है तो होम ओनर कहता है यह मेरे मदर का पर्फियूम है वो अभी भी यहाँ आई थी वो पर्फियूम का नाम भी लेता है उस लड़की ने पर्फियूम का नाम बताया था और यही इस पर्फियूम का नाम है तो हस्बन को ज़्यादा शक नहीं जाता जब यह हस्बन लिविंग रूम में आता है तो वो बाइबल देखता है उसने अपनी वाइफ को एगिफ्ट की थी और उस पर उसकी वाइफ का नाम है जब ये देखी रहा होता है तब होम ओनर एक प्लैस्टिक की बैग लेकर इसका दम खुटा देता है ये बेहोश हुचुका है और होम ओनर अब उसकी लैब में इस हस्बंड को लेकर आता है इसके बाद होम ओनर टब में है हस्बंड का हाथ उसने काट लिया है और इस हाथ में सिगरेट रखकर सिगरेट वो पी रहा है बाट टब में पानी की जगा खून है हस्बंड का जो लॉकेट था ये उसने डीबी में बंद करकर रखा है कुछ murder याद रखने के लिए उनकी चीज़े वो डबी में बन करकर रख देता है यहीं movie end हो जाती है इस movie में हम देखते है तो जो serial killer है यह बहुत ही well-dressed है, well-mannered है, सही से बात ही करता है पर फिर भी इनकी conversation में कुछ awkwardness है जब लड़की से बात कर रही थी, तब इसे पता चल गया था कि कुछ awkward है, यह killer ने इसे sugar लेने से मना कर दिया था इनके बीच में सही से बात करने के लिए कुछ चीज़े नहीं थी इस killer devil पर बिलीव करता है, यह उस लड़की और लड़की को पता था पर सिफ उसका respect करने के लिए उसके साथ बेटे हुए थे यह गलती, उनके लिए बहुत ही खतरनाक साबित हुई मुवी के official statement देते हुए director ने भी यही कहा है और evil है, यह हमेशा beautiful रूप लेकर आपके सामने आता है मुवी के first ने हमने quote देखा था कि perfection एक सही बात नहीं है इसे satisfaction नहीं मिलता यह serial killer perfect था पर क्या यह सही था? आज की वीडियो हम यहीं खतम करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा अब मैं और भी 100 stories लाने वाला हूँ तो इस चानल को subscribe कर दीजे और बेल notification आइकों दबाना भी मत भूलिए अब फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुई के साथ तब ते के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये